ये लो, दो कंबल हैं।
एक कम्बल लंबे और आप कम्बल।
आपके पास तो बहुत सारे कंबल हैं मोटे मोटे।
अरे एक कम्बल।
किसी को ऐसे किसी के भी काम के अनुसार छोटा नहीं बोलना चाहिए। मैंने ना ये मंगाया था तिल का तेल, पी एन उसका बी का। सोनल ने मुझे बताया था कि दीदी आप ये वाला मंगाना, तो ये आया है दो हज़ार का। दिया मुझे फ़ोन कर रही, मैं कहीं थी बाहर, कि मम्मी चुपचाप से मेरे दो हज़ार रुपये दे देना, आपका कुरियर आया और उसके पैसे मैंने दिए हैं। मैंने बोला मुझे घर तो आने दे, नहीं आपको पैसे आते ही देने पड़ेंगे। मुझे इतनी हंसी आई, लड़की एक रुपया नहीं छोड़ती जैसे मैं उसके मार लूँगी पैसे ना। और उसको पता है, उसने मेरा पर्स देखा होगा क्योंकि उसके पास चाबी रहती है कि मम्मी के पास नहीं होंगे, क्योंकि निकलवा के लेके आने हैं, मुझे पेट्रोल भी डलवाना है। हड़ताल हो गई है तो स्ट्राइक हो गई है, तो पता नहीं कितने दिन तक चलेगी स्ट्राइक, इसलिए हम हमारा आना जाना लगा रहता है। और उसमें वैसे भी दो सेल बचे हुए हैं, पता नहीं कितना लंबा चलेगा। वैसे ये Hit And Run का केस ना बहुत कुछ पॉइंट पे वो है, लेकिन कुछ पॉइंट पे मुझे ये ठीक नहीं लगा, क्योंकि कई बार सामने वाले दूसरे की भी गलती होती है। सामने से कोई क्रॉस कर रहा है, एकदम से चलती गाड़ी के सामने आ गया, या कोई मरने के पर्पज से ही आ गया कि मैं गाड़ी के नीचे आके मर जाऊं, तब उसमें वो इंसान क्या करेगा आप बताइए। मतलब उसका तो ज़बरदस्ती वो हो गया ना। और फिर भागने के केस में तो कुछ लोग ये कह रहे हैं कि मैं देखिए भाग के भाई पब्लिक पीट पीट के मार देती है, तो उनके पब्लिक के ऊपर भी है कि अब जो पब्लिक पीट के मारेगी तो वो मॉब लिंच लिंचिंग में माना जाएगा। तिल का तेल का ये वाला, ये कोई पेड प्रमोशन नहीं है, खुद ही खरीद के करा है। दो हज़ार रुपये का आया है ये, नौ हज़ार नौ सौ उन्नीस सौ निन्यानवे का चार बॉटल है ये। अगर ट्रांसपोर्ट की स्ट्राइक होगी तो मतलब कैश भी नहीं मिल पाएगा, सब्जियों में भी प्रॉब्लम होगी, बहुत सारी समस्याएं उत्पन्न हो जाएंगी। ये तो अभी जोर डाला है दिमाग पे, सच में बहुत सारी समस्या उत्पन्न हो जाएंगी। तो स्कूटर में तो पेट्रोल अभी भरवा लेती हूँ और कैश भी कुछ निकलवाना पड़ेगा, वरना पता चले कि मतलब मारा मारी नहीं करनी है। ऐसे तो फ़ोन पे भी है, लेकिन सब्जियाँ वगैरह कहाँ से आएंगी, देखते हैं क्या होगा। कल रात को मैं और रेनू Ganga जी पे गए तो एक बाबा जी बेचारे, वो बिना एक ही कंबल था उनके पास और बुज़ुर्ग थे। खाने को उन्होंने बोला कि मुझे खाना मिल जाता है लेकिन मेरे पैरों में दर्द है बेटा, इसलिए मैं वहाँ लेने नहीं गया। तो हमने वो तो अरेंज कर दिया था वहीं से ही, लेकिन कंबल में उस टाइम बहुत रात हो गई थी। तो मैंने कहा बाबा जी आप इतने दिन से सोते हो, एक दिन और से ही कोई बात नहीं। तो अब कम से कम दो कंबल तो लेके जाऊंगी उनके लिए, अगर वो नहीं तो क्या पता कोई और मिल जाए। ऐसे कितने लोग हैं, और शायद पैरों में दर्द इसीलिए हो रहा हो क्योंकि उनको ह-, मतलब ठंड की वजह से हवा लग रही हो। ऐसे कितने लोग हैं जो सर्दी में ऐसे सोते होंगे ना रेनू। हमारी बेबो बेबो कह रही है हीटर निकाल दो, वो मुझे अभी हीटर निकलवाने के लिए कह रही है। और कई लोगों को कंबल भी नसीब नहीं होते। देखो आज ओस पड़ रही है, आज ठंड है। जब मैं सर पे ये कैप लगा लूँ तो समझो असली सर्दी है। ये लोग पहने तो ये लोग बेकार हैं, ये लोग फोर्थ ग्रेड के हैं।
थ्री भी नहीं, फोर्थ कर दिया।
हाँ, इतनी फोर्थ ग्रेड के लोग हैं। और जब मैं पहनूं तो समझ जाना कि आज असली सर्दी है। भैया इसने लगा रखा है, वाकई में आज ना सुन्न करने वाली सर्दी है। कुछ बाबा जी तो ना जो उनके पास कंबल वंबल रहते हैं, पूरा जुगाड़ कर लेते हैं, और कुछ जो बेचारे बिना छत के सोए रहते हैं, हैं उनका क्या हाल होता होगा। जितनी जितनी सर्दी बढ़ती जा रही है, हमारी इधर की वॉक ज़्यादा होती जा रही है। पहले हम वही बैठ जाते थे गर्मियों में, अब सर्दियों में क्योंकि यहाँ रश नहीं है ना, आ, आ, चटक वाली सर्दी है बिल्कुल ही। <laughs> अंदर बंद हो गए हैं सब लोग। गौर से देखिए चटोरे लोगों को, आजकल हम नहीं रहे इसलिए दिखा रहे। ऐसे जो सारी प्रेयर थी वो सब हटा दी, जितने भी मंत्र लिखे हुए थे। अगर मंत्र रखे रहते तो क्या हो जाता है, अच्छे तो लग रहे थे, पर सब साफ कर दिया यहाँ से। देखिए देखो ऐसे ही सो जाते हैं, पर इनके पास अच्छा कंबल है मोटा। आज तो बाबा जी के पास कैंप है, पता नहीं हो सकता कोई दे गया हो, क्योंकि कल तो कुछ नहीं था सामान इनके पास। या कोई कैंप वाला सो रहा है, बाबा जी नहीं है। हाँ बाबा जी नहीं है। बाबा जी कहाँ गए? बाबा जी ने कल भी ऐसी आग जला रखी थी। और देखो ये कौन सो रहे हैं। बाबा जी कंबल ले आए आपके लिए, लो ये लो, दो कंबल हैं
एक कम्बल लंबे और आप कम्बल।
आपके पास तो बहुत सारे कंबल हैं मोटे मोटे। आपके पास पांच कंबल हैं।
चलो ठीक है, हरी ओम।
उन्होंने ड्रिंक कर रखी है। और ये देखो इनके पास कुछ भी नहीं है, एक ही कंबल है पतला सा। जो बाबा जी लेटे हुए उनके पास छह कंबल हैं, और बेचारे ऊपर आपने कंबल देखा, नीचे कुछ भी नहीं था उनके, और कह रहे छुपा के रख रहा है। उन्होंने कल भी कहीं नहीं छुपा के रखा था। कहाँ छुपा के रखते वो कल? कल हम बहुत देर तक बैठे रहे थे, बुजुर्ग हैं वो इतने। अच्छा दे भी दो तो ऐसा है ना कि फिर उनको दे दिया कोई बात नहीं, लेकिन ऑलरेडी कंबल है, जिनके पास बिल्कुल ही नहीं है तो उनको देने का कोई फायदा है ना। जिनके पास है तो वो ये ना भरते में फिर क्या भरे, छह कंबल ओढ़ के सो रहे हैं। माना कि यहाँ छह में भी ठंड लगती होगी, ठीक है लगती होगी, है ना, लगती होगी हंड्रेड परसेंट, लेकिन जो एक कंबल में पतले से में लेटा है, नीचे चादर बिछी हुई है, उसको कितनी लगती होगी ये भी तो सोचिए। <laughs> फोग आ रखी है पूरी, देखो। ओहो, कल से मेरी दिया को लाने ले जाने की मुझे लग रहा है ड्यूटी लग जाएगी और आफत हो जाएगी मेरी। क्या कहते हैं, देखते हैं कब तक लगे। जाने की तो लगी है, आने की पता नहीं। आज तो मैं छोड़ के आई थी, लेकिन लाने का पता नहीं। अगर लाने की पत, लग गई तो ये नौ दस तारीख तक ऐसे ही चलेगा। अब देखो मेरे पीछे ये फोर्थ ग्रेड के बच्चे ही हैं ना, इनकी वजह से बैठ नहीं पा रहे। Ganga जी में ठंड लग गई तो इनको ये पूरे पैक होके आए। देखियो तू मोंकी कैप लगाया कर, मोंकी कैप लगा के आई आज।
इतनी बदतमीज हो, फिर भी बैठ सकते हो। नहीं,
हो कितनी फोग है, इसको स्कूल छोड़ के आना पड़ रहा है। ये कौन सा डी एम था जिसने कौन से टाइम पे क्या बात कही थी कि ड्राइवरों की औकात नहीं है, ड्राइवरों ने औकात दिखा रखी है। हाँ, दिमाग खराब कर दिया है। मतलब किसी के काम धंधे को कोई कोई अगर कोई पढ़ा लिखा आदमी नहीं बोलता ना, तो सब लोग आजकल चल रहा है मीडिया पे अनपढ़ है, पढ़ा लिखा नहीं है। डी एम साहब तो बहुत पढ़े लिखे इंसान है, फिर ऐसी हरकत करिए हैं कि ड्राइवरों की औकात क्या है। ठंड में बच्चे को छोड़ के आना पड़ रहा है, फिर उसको लेके आना पड़ रहा है, छुट्टी भी नहीं करा सकते, और और काम धंधे भी ज़्यादा है। और हालत देखिए, आज कोहरा देखिए। मेरे पास कल बोस्टन से मैसेज आया, नाम तो मैं भूल गई उनका, आ, उनकी बेटी आई हुई है और वो अंटालिया में कहीं रुकी हुई है और कह रही थी अर्जेंट है, मैं सोने जा रही थी रात को, तो फिर मैंने सोचा कि हो सकता है कि कॉल करूं, तो उन्होंने फिर कॉल किया तो पता चला कि यहाँ स्ट्राइक हड़ताल हो रही है ना, तो वो फंस गई है, ना आज सकती ना जा सकती कहीं। तो फिर आज देखते हैं चलेंगे नहीं कहीं। और फैक्ट और पता जो लेके जा रहे हैं ना टैक्सी में, जो मतलब इसमें बीच में बहुत से लोग फ़ायदा उठाने भी हैं, जो लेके जा रहे हैं वो नौ नौ हज़ार रुपये मांग रहे हैं, नौ हज़ार दस हज़ार रुपये, क्योंकि अब ऐसे में अंधेरगर्दी चलती है। देखिए ऊपर इस तरफ जाऊंगी ना तो मुझे धूप मिलेगी और Ganga जी के किनारे बहुत फोग होगी, वह फोग ही फोग मिलेगी। और दिया से ही रिकॉर्ड करवा रही हूँ क्योंकि मैं आते वक्त नहीं कर पा पाऊंगी रिकॉर्ड, तो फोग है ना, ध्यान रखना पड़ेगा। देखो उस साइड नहीं थी, अब इधर प्लेन की साइड आ रहे हैं ना, स्कूल की तरफ, हरिद्वार की तरफ निकल रहे हैं, तो देख लो प्लेन ही है ये वाला एरिया बिल्कुल ही। और पहाड़ों में जाएंगे तो आपको धूप मिल जाएगी। ऐसा लग रहा है कहीं मनाली वगैरह में जा रहे हैं, Ganga जी पास में है ना, तो उधर से उधर उस वाले रोड पे ना, जो मेन रोड है जहाँ से राजस्थानी वाला है, उधर बहुत ज़्यादा फोग हो, होगी इस टाइम पे, इसीलिए इस, इस तरफ से आई। और हीट चला रखी है, दिया हाथ सेकती हुई आ रही है अपने। हर एक व्यक्ति का काम अपनी अपनी जगह पे महत्वपूर्ण है। कोई ड्राइवर है, ड्राइवर तो बताओ इतना सामान पूरी रात रात अगर वो सामान ना लेके आए हमारे लिए, सुविधा, कितनी सब्जियां आती हैं, कितना ट्रैवल सामान आता है, उनको सल्यूट करना चाहिए, उनकी वजह से पूरा देश चल रहा है। अब बैठ गए हैं तो देखिए, अगर ये लंबी हड़ताल, अभी तो आज एक भी स्कूल की बस नहीं दिख रही है, अगर बैठ गए ऐसे तो कौन कौन चलाएगा ऐसे? मतलब इतना बड़ा चैलेंज कर दिया, ड्राइवरों की क्या औकात है, हद हो गई। ड्राइवर के बिना तो साहब अपनी गाड़ियों से जाते भी नहीं है बाहर, मतलब वो भी इंसान है, काम कोई छोटा बड़ा कोई होता है, हर काम अपने आप में बहुत बड़ा होता है।
लेकिन और ये जो दस साल की सजा और ऊपर से सात लाख रुपए क्या कहते हैं जुर्माना। और कई बार बाइक वाले, कार वाले हाईवे पे देखा है रॉन्ग साइड से आ रहे होते हैं, तो वो वो किसकी गलती मानी जाएगी बताइए। भगवान जी की माया निराली है। देखो वहाँ फोग थी, यहाँ धूप है कितनी। आज मुझे पेट्रोल भरवाना पड़ेगा क्योंकि दिया को रोज छोड़ना पड़ेगा, तो पेट्रोल है नहीं। यहाँ बता रहे हैं कि पेट्रोल पंप खत्म हो गया, क्या करें अब। देखो लोग भरवा के ले गए होंगे ना पागलों की तरह, और मेरा तो चल जाता, अब दिया का छोड़ने का चक्कर पड़ेगा रोज रोज। <laughs> नहीं तो हम तो घर से ही वीडियो बना लेते, कोई आफत नहीं आ रही थी ऐसे ही। मतलब अगर अब पेट्रोल नहीं मिलेगा तो कितने साइड इफेक्ट होंगे कि ब्लैक मार्केटिंग होगी उसकी, स्टॉक करके रख लेंगे। कितने लोग आ रहे हैं स्कूटर के डेली। अब ऑफिस में ये कोई देखा जाएगा कि आपका आपके पेट्रोल नहीं, वो नहीं देखेंगे वो लोग। देखो ऐसी सर्दी में Ganga जी पे पक्का फोग उड़ रही होगी, जरा <laughs> नजर मार के आती हूँ मैं। हमारी तरफ आके लगता है ऐसे जैसे कि कहीं हिल स्टेशन पे आ गए हों। मेन रोड पे कहीं कहीं फोग थी, कहीं कहीं अच्छी धूप निकली हुई थी। जब वॉक करने जाते हैं वहाँ धूप निकली हुई थी। ये देखो, बाप रे बाप <laughs> कितना साफ सुथरा लग रहा है ना। वैसे ये ऐसे ही रहना चाहिए। ये जानवरों के लिए ना, जो गाय भैंस जो बैठती हैं उनके लिए कम से कम ऐसे ही रहना चाहिए। मुझे पता है पेड़ लगाएंगे तो छोड़ेंगे नहीं वो, लेकिन कोई बात नहीं, उनको तो अच्छा वो मिलेगा जगह, क्योंकि यहाँ तो सब खा जाएंगे। गलती से मैंने इस पाइप को टच कर लिया, बाप रे। <laughs> मैं सुबह काढ़ा पी के गई थी, अब बताओ दिया को छोड़ के छोड़ के आना पड़ रहा है मुझे रोज ही, अब मुझे चाय पीनी पड़ेगी। देखो डक कैसे हाथ तैर रही है, क्योंकि इंसान कम है ना, इंसान तो है ही नहीं, ऐसे लग रहा है मतलब कुछ Ganga जी ना नई नई लग रही है। वो देखो कैसे स्नान कर रहा है, ओए, एक अकेला आदमी है, उधर भी है। इनके मजे आ रहे हैं बर्ड्स के। तो मछली मिल रही है ना छोटी छोटी खाने को यहाँ इनको, तो पानी कम है। हाँ जल इधर से, ए वो देखो ये सारी इधर अपनी शिकार को ढूंढ रही है। पहाड़ तो नीलकंठ के दिखाई नहीं दे रहे भाई। देखो एक घंटा हो गया मेरा, इतना टाइम मतलब दिया को लाने ले छोड़ने में हुआ है, और क्या पता अब लाना भी पड़ जाए मुझे। आप खुद ही बताइए क्या ये सही है कि Hit And Run के केस में होना चाहिए, लेकिन ये भी देखना चाहिए कि अगर मान लो सजा भी हो तो किसी ने ड्रिंक कर रखी हो तब ऐसी सजा लगाएं, बिना ड्रिंक किए हुए इंसान को क्या पता सामने वाले की गलती हो या कोई बहुत ही स्पीड में चला रहा हो तब देखा जाए कि उसकी स्पीड लिमिट क्या थी। हैं, कुछ कुछ तो प्रावधान निकालना चाहिए। अभी ये बोला है कि आज की अभी वापस ले ली गई है और अभी इसमें संशोधन करेंगे और तब तक वापस ले ली गई है। बाहर के देशों में अगर कोई बैक साइड से आपको मतलब हर्ट वो करता है तो पीछे वाले की गलती मानी जाती है, पर यहाँ नहीं है ऐसे, तो उसमें फाइन बहुत ज़्यादा लगता है। फाइन के चक्कर में वो बोलते हैं टिकट कट टिकट कट जाती है, क्योंकि शिवांगी जब बोलती थी ना कई बार कि मम्मी मोटी टिकट कटती है यहाँ पे, तो अच्छी उसका वो प्रावधान करिए। और पुलिस को वहाँ पे मौजूद होना चाहिए सबसे पहले तो। पुलिस वुलिस तो होती नहीं है। तीस तारीख का मेरा केस, एक आज तीन चार पाँच तारीख हो गई है, वो केस अभी तक कुछ नहीं हुआ। सबसे पहले तो पुलिस को चुस्त होना चाहिए, हर उस पर मिलना चाहिए उनको, तभी तो कुछ मिलती नहीं है यहाँ पे, कहीं भी नहीं मिलती है पुलिस, और कोई मिलती भी है तो कोई एक्शन होता नहीं है, जैसे हमारे वाला कोई एक्शन नहीं होना हुआ अभी तक। भैया पियेंगे गरम गरम चाय। ओहो देखो चाय बनती नहीं बिल्कुल भी, अगर मैं इसको छोड़ने नहीं जाती बिल्कुल सुन हाथ हो गए थे एकदम। देखिए मैं गरम गरम चाय पी रही हूँ, इससे आपसे भी पूछ रही हूँ। देखिए अगर अभी तक तो ये स्ट्राइक आज का सुना था मैंने, न्यूज़ भी सुन रही थी कि वापस ले ली गई है, लेकिन अभी कोई है नहीं। मतलब मुझे लग रहा है कि अभी अड़े रहेंगे, क्योंकि एक तो ड्राइवरों की औकात के ऊपर बोल दिया तो वो आत्मसम्मान का मामला हो गया, और दूसरी बात कि अगर इस पूरी अर्थव्यवस्था ठप हो जाएगी सच में <laughs> क्या बोले, मतलब किसी को औकात हो तो तुम्हारी औकात दिखा दी डी एम साहब जी, आपकी क्या औकात है ये लीजिए, हमने पूरा ठप कर दिया पूरा ये सच में। और फिर कालाबाजारी बढ़ेगी पेट्रोल की, और सब्जियां भी नहीं आई, बहुत सारा सामान कितना डिपेंड करता है इन लोगों के ऊपर है। और कुछ देख के तो करना चाहिए ना कम से कम कि ड्रिंक एंड ड्राइव हो या फिर स्पीड में बहुत ज़्यादा हो, कुछ इस तरीके से। और जगह जगह पे पुलिस वाले मौजूद होने चाहिए ताकि उनका प्रूफ हो। अब कोई प्रूफ नहीं होता, बिना उसके भी मार के कई बार भाग जाते हैं, तब क्या होगा? आप अपनी अपने को तो दुरुस्त दुरुस्त करिए, वहाँ तो कोई होता नहीं है, कोई मार के ऐसे ही लावारिसों की तरह बॉडी पड़ी रहती है। मतलब रैशेस ड्राइविंग बहुत कर रहे हैं, उसके लिए कुछ ना कुछ कानून होना चाहिए। मुझे लगता है कि मेरे उसमें जुर्माना बढ़ा दे तो ठीक है कि भैया इतनी हार्श ड्राइविंग मत करो, इतना स्पीड में मत चलाओ, वो एक अलग बात है। लेकिन क्योंकि पाँच सौ से ज़्यादा भी ना, दो ढाई हज़ार में भी लोग एकदम शांत हो जाएंगे कि हाँ यहाँ नहीं करनी, यहाँ नहीं करनी, जगह जगह पर कर, अगर पुलिस वाले खड़े होंगे तब, या सी सी टी वी कैमरे वैसे लगे रहते हैं जो आजकल। पर ये जो तरीका है ना, ये तो एक तो दस साल की सज़ा, ऊपर से सात लाख और जुर्माना।
और मॉब लिंचिंग वालों के लिए भी है, पर कितनों को पता पहुंच पाएगा, कितनों को नहीं पहुंच पाएगी। तो आप भी ज़रा अपनी सलाह दीजिए। फ़िलहाल हमारा तो काम बढ़ गया है, नौ तारीख तक, दस तारीख तक उसको लेना, दस ग्यारह तारीख तक उसको लाना ले जाना है। अगर बीच में आ, खुल गई, लाना नहीं पड़ता है, जाना छोड़ के आना पड़ता है। एक साइड का बड़ा है, आज का पता नहीं, क्या पता छोड़ के लेके भी आना पड़ जाए। तो किसी को ऐसे किसी के भी काम के अनुसार छोटा नहीं बोलना चाहिए। सभी काम अपने अपने, कोई चाय बनाता है, कोई ड्राइवर है, कोई स्वीपर है, कोई कुछ है, उनको काम के जरिए नीचा बड़ा कहा जाता है, बहुत गलत बात है। हर काम की अपनी वैल्यू है और हर काम का अपना एक सम्मान है, इसलिए हर काम को सम्मान से सीखिए। बाहर जाके यही लोग जो ऊपर बैठते हैं वही चाय बनाते हैं, वही सफाई भी करते हैं, वही ट्रक ड्राइवर भी बनते हैं, लेकिन आज ड्राइवरों का सम्मान वो कर दिया। तो माता पिता बच्चों का ध्यान रखें, बच्चे माता पिता का ध्यान रखें, और पता नहीं क्या होने वाला है। हर हर गंगे हर हर महादेव। वैसे ज़्यादा दिन चलेगी नहीं स्ट्राइक। <laughs> पेड़ जरूर लगाएं और किसी को छोटा बड़ा, किसी काम को छोटा बड़ा ना समझे। हर काम का अपना एक महत्व है।